Very warm good morning. आज है फर्स्ट मार्च, तो चलिए देखते हैं अभी तक के इम्पोर्टेंट current affairs. सबसे पहले बताना चाहूँगी आज है सिविल डिफेंस डे, क्योंकि आज है फर्स्ट मार्च। फर्स्ट मार्च को हम लोग मनाते हैं वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे। चलिए देखते हैं होमवर्क वीडियो के स्टार्ट में होता है। What is the ranking of India in global entrepreneurship monitor 2021-22? देखिए ये एक इंपॉर्टेंट रैंकिंग आई थी जिसमें ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर में इंडिया की रैंकिंग फोर्थ आई थी। अभी हाल में काफ़ी इंपॉर्टेंट रैंकिंग आई है जैसे ग्लोबल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, जिसमें इंडिया की रैंकिंग फोर्टी थर्ड आई है। What who is the richest person of Asia according to Bloomberg billionaire? तो कौन है? वो है गौतम अडानी। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे क्योंकि उन्होंने अंबानी को रिप्लेस किया था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं current affairs. Question number one, rare disease day celebrated on. Rare disease day celebrate किया जाता है 28 फरवरी को। ध्यान रखें 28 फरवरी को हमने सेलिब्रेट किया है रेयर डिजीज़ डे, जिसमें जो डिजीज़ रेयर है, जो कॉमन नहीं है, उनके बारे में इंफॉर्मेशन दिया जाता है, प्रमोट किया जाता है, अवेयर किया जाता है लोगों को, रेयर डिजीज़ डे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Who is the chairman of SEBI? SEBI के नए चेयरमैन कौन अपॉइंट हुए हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो है माधबी पुरी बुच। ध्यान रखें सेबी के न्यू चेयरमैन बनी हैं माधबी पुरी बुच, जो कि एक फिनेंशियल एडवाइज़र भी हैं। Question number three, who has started मेरी पॉलिसी मेरा हाथ? बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम मेरी पॉलिसी मेरा हाथ स्टार्ट किया गया है, बताएं, नरेंद्र तोमर के द्वारा। देखिए मेरी पॉलिसी मेरा हाथ एक्चुअली प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का ही पार्ट है, जिसके अंतर्गत क्रॉप इंश्योरेंस घर घर जाकर दिया जाएगा। ठीक है, crop insurance distribution door to door service start की जा रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, और ये प्रोग्राम स्टार्ट किए थे नरेंद्र सिंह तोमर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। For online transaction of airline in India International Air Transport Association किसके साथ टाई अप किया है? एयरलाइन इंडिया को ऑनलाइन ट्रांजैक्ट करने के लिए इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने टाई अप किया है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के साथ। ध्यान रखें स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक और इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने टाई अप किया है और एक स्पेशल वैलेट भी लॉन्च किया है जिसका नाम है आई ए टी ए पे। ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। How much amount of compensation will be given in hit and run accident of victim death? कितने अमाउंट दिए गए हैं कंपनसेशन की तरह हिट एंड रन एक्सीडेंट के लिए? तो दो लाख रुपए के दिए गए हैं। ध्यान रखें, दो लाख रुपए मिलेंगे अब कंपनसेशन अगर किसी की एक्सीडेंट हो जाती है हिट एंड रन केस में। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एक नया स्कीम लाया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जिसका नाम है hit and run accident insurance scheme. ठीक है, जिसके अंतर्गत दो लाख रुपए दी जाएंगे। पहले कितने थे? पहले केवल पच्चीस हज़ार थे, बढ़ाकर दो लाख कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। वीडियो अगर फास्ट लगे तो प्लीज़ पॉज करके देख ले। कहीं भी वीडियो में डाउट है तो ज़रूर पूछे और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि Daily current affairs के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। Surajkund craft fair organise in which state? Surajkund craft fair organise किया गया है हरियाणा में। हमेशा हरियाणा में ही होता है। इम्पॉर्टेंट है क्योंकि सूरजकुंड क्राफ्ट फेयर बहुत इंपॉर्टेंट फेयर है, मेला है। सूरजकुंड क्राफ्ट फेयर का थीम है इस बार जम्मू एंड कश्मीर और सूरजकुंड का मतलब होता है लेक ऑफ द सन। ठीक है, ये एक्चुअली सूरजमल एक राजा थे जो कि तोमर डायनेस्टी के थे टेंथ सेंचुरी में। उन्होंने स्टार्ट किया था ये फेयर जिसका नाम है सूरजकुंड मेला। काफ़ी इंपॉर्टेंट, बीस मार्च से चार अप्रैल तक ऑर्गेनाइज किया जा रहा है हरियाणा में। Question number seven, Hope Island कहाँ पे है? तो जी हाँ, इसका आंसर आपको पता होगा, ये आंध्र प्रदेश में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यहाँ एयर कनेक्टिविटी स्टार्ट की जा रही है होप लाइन, होप आइलैंड और ककीनाडा बे में। ध्यान रखें, ककीनाडा बे और होप लाइन के बीच में एयर कनेक्टिविटी स्टार्ट की जा रही है और इसीलिए होप आइलैंड न्यूज़ में है। होप आइलैंड के बारे में थोड़ा जानते हैं। देखिए, होप आइलैंड जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस है। एक्चुअली ये कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पार्ट है और ये सेंटर है ऑलिव रिडले टर्टल का। ठीक है, तो ये इसीलिए काफ़ी न्यूज़ में है होप आइलैंड। ककीनाडा बे भी काफ़ी न्यूज़ में रहता है। यहाँ पे ककटिया डायनेस्टी आई थी जिसका हिस्ट्री में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आंध्र प्रदेश में Kakatiya dynasty. Question number eight, which of the following statement is false about Ukraine? Ukraine में वार छिड़ चुका है और काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। इंडिया के स्ट्रेटजिक रोल के बारे में भी काफ़ी डिस्कशन हो रहा है कि इंडिया किसको सपोर्ट करेगा, यूक्रेन को या रशिया को।
देखते हैं इससे related question, which of the following statement is false about Ukraine. Ukraine के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है? Danube and Dnieper river flow in Ukraine, Romania shared its border with Ukraine, Bulgaria shared its border with Ukraine in Black Sea, second largest country of Europe. तो देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट जो गलत है वो है option number C, Bulgaria share नहीं करता है बॉर्डर यूक्रेन के साथ। यहाँ पे आपको पिक में दिख रहा होगा। देखिए रोमानिया के नीचे है बल्गेरिया और बल्गेरिया बॉर्डर नहीं शेयर करता है यूक्रेन के साथ। रोमानिया शेयर करता है, मोल्डोवा शेयर करता है, पोलैंड, बेलारूस, रशिया शेयर करता है और ये सेकेंड लार्जेस्ट यूरोपियन कंट्री है, फर्स्ट रशिया है, देख रहे हैं आप। Question number nine, polio national immunization day is celebrated on. Polio national immunization day celebrate किया गया है 27 फरवरी को, ध्यान रखें 27 फरवरी को हमने सेलिब्रेट किया है polio day. Question number 10, India is the largest exporter of which good from Ukraine. Ukraine से कौन सा गुड इंडिया में सबसे ज़्यादा आता है? तो India is the largest exporter of which good from Ukraine, sorry India is the largest importer of which good from Ukraine. Ukraine से इंडिया सबसे ज़्यादा क्या लेता है? तो coking oil, coal, coking coal का इंडिया सबसे ज़्यादा यूक्रेन से परचेज करता है और अभी इस सिचुएशन में आ, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है, प्रभावित हुआ है कोकिंग कोल, क्योंकि हम लोग इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं यूक्रेन से। चलिए देखते हैं, लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you.